Hello guys, welcome to CSS tutorial series. Guys, आज के इस लेक्चर के इनसाइट हम CSS की हेल्प से text Alignment का कॉन्सेप्ट सीखेंगे। गाइस, इस लेक्चर को आप लास्ट मोमेंट तक वॉच करें क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, इस लेक्चर के इनसाइट हम CSS के text Alignment कॉन्सेप्ट का यूज़ हेडिंग और पैराग्राफ दोनों के साथ करके देखेंगे और साथ ही साथ CSS की जो टेक्स्ट अलाइन और text align last name की प्रॉपर्टीज़ है उनका यूज़ भी विथ एग्जांपल करके देखेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर हेडिंग के साथ text Alignment कॉन्सेप्ट का यूज़ करूँगा। अभी मैं यहाँ पर हेडिंग बना लेता हूँ। यहाँ पर टेक्स्ट लिख रहा हूँ मैं CSS Text Alignment. मैंने यहाँ पर एच वन टैग का यूज़ किया है। अब मैं सबसे पहले इसे ब्राउज़र पर रन करके आपको बताता हूँ। इसका जो डिफ़ॉल्ट अलाइनमेंट है वो अभी लेफ़्ट है। इसके अलावा आप इसका अलाइनमेंट चेंज करना चाहते हैं तो CSS की हेल्प से कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो डिफ़ॉल्ट अलाइनमेंट है वो क्या है, लेफ़्ट है। अगर आप सेंटर करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, यहाँ पर इस एच वन के ऊपर मुझे CSS अप्लाई करना है तो मैं यहाँ पर एच वन एलिमेंट को डिफाइन करूँगा। यहाँ पर मैं प्रॉपर्टी यूज़ करूँगा टेक्स्ट अलाइन और इसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूँगा सेंटर। चलिए सेव करते हैं, ब्राउज़र पे रीलोड करके चेक करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो अलाइनमेंट है अभी क्या हो चुका है, सेंटर। इसी तरीके से हम इसका अलाइनमेंट राइट भी कर सकते हैं। राइट का मतलब होता है कि यहाँ पर हम दिखा सकते हैं। कैसे, इसके लिए हम यहाँ पर सेंटर हटा देते हैं और यहाँ लिख देते हैं राइट। चलिए सेव करते हैं, रीलोड करते हैं। आप देख सकते हैं इसका जो अलाइनमेंट है वो क्या हो चुका है, राइट हो चुका है। इसी तरीके से हम पैराग्राफ के ऊपर भी text Alignment का कॉन्सेप्ट यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए हमें यहाँ पर पैराग्राफ बनाना पड़ेगा। पैराग्राफ कैसे बनाते हैं, पैराग्राफ बनाने के लिए हम पी टैग यूज़ करेंगे। अब इसके इनसाइड हमें पैराग्राफ चाहिए तो मैं अपने ब्राउज़र को ओपन करता हूँ। यहाँ पर मैंने लोरेम इप्सम का जो वेबसाइट है उसे ओपन किया हुआ है। यहाँ से मैं एक डमी पैराग्राफ ले लेता हूँ। इस पैराग्राफ को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। एक बार और पेस्ट कर देते हैं ताकि थोड़ा पैराग्राफ बड़ा हो जाए, आपको समझने में आसानी हो। अभी इस पैराग्राफ का जो अलाइनमेंट है वो लेफ़्ट है। मैं अभी ब्राउज़र पर रन करके आपको दिखाता हूँ।
यहाँ पर मैं रीलोड करता हूँ, आप देख सकते हैं इसका जो अलाइनमेंट है अभी क्या है, लेफ्ट है। अब इस अलाइनमेंट को आप सेंटर कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं और आप जस्टिफाई कर सकते हैं। जस्टिफाई का मतलब होता है कि लेफ़्ट और राइट दोनों से एक जैसा। अभी आप राइट साइड में देखेंगे ना तो थोड़ा सा आपको जगह छुटा हुआ दिखाई देगा इस तरीके से, आप देख रहे हैं यहाँ पर। तो आप लेफ़्ट और राइट दोनों से एक जैसा करना चाहते हैं तो फिर आप जस्टिफाई का यूज़ करेंगे। तो अभी मैं यूज़ करके बताता हूँ यहाँ पर कॉन्सेप्ट को, तो आप स्टेप बाय स्टेप देखें, आपको बेटर तरीके से समझ में आएगा। यहाँ पर इस पैराग्राफ के ऊपर मुझे text alignment का कॉन्सेप्ट यूज़ करना है CSS की हेल्प से। तो मैं पी एलिमेंट को यहाँ पर डिफाइन करूँगा इस तरीके से, और मैं प्रॉपर्टी यूज़ करूँगा यहाँ पर टेक्स्ट अलाइन, और यहाँ पर मैं लिख दूँगा सेंटर, सेव करूँगा, यहाँ रीलोड करूँगा। आप देख सकते हैं सेंटर में आ चुका है। अब मुझे राइट करना है तो मैं यहाँ पर सेंटर हटाकर क्या लिख दूँगा, राइट। चलिए सेव करते हैं, यहाँ रीलोड करते हैं, आप देख सकते हैं राइट हो चुका है। अभी जस्टिफाई का कॉन्सेप्ट समझना, अभी मैंने राइट किया तो देखो लेफ्ट साइड से जगह छूट गया। बाई डिफ़ॉल्ट लेफ्ट था तो राइट साइड से जगह छूट रहा था। तो पहले मैं यहाँ पर इसे हाइड कर देता हूँ, ठीक है। चलिए रीलोड करते हैं। अभी पहले जैसा हो गया, बाय डिफ़ॉल्ट इसका जो अलाइनमेंट है वो क्या हो गया, अभी यहाँ लेफ्ट हो गया। तो राइट साइड से देखो ये जगह छूट रहा है। तो आप क्या करेंगे यहाँ पर, आप यहाँ पर ऐसा करेंगे कि इसका जो अलाइनमेंट है वो जस्टिफाई कर देंगे। क्या करेंगे, ठीक है, सेव करते हैं और यहाँ पर रीलोड करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका जो अलाइनमेंट है वो क्या हो चुका है, जस्टिफाई हो चुका है, नहीं लेफ्ट से भी और राइट से भी दोनों तरफ से एक जैसा हो गया है। चलिए आपका काम हो गया। अब यहाँ पर एक प्रॉपर्टी और है CSS की, और वो प्रॉपर्टी है text align last. उसका यूज़ करके देखते हैं। ध्यान दें, text align last का मतलब होता है कि जो सबसे इस पैराग्राफ का सबसे लास्ट वाला लाइन है उसके ऊपर CSS अप्लाई होगा। ये बात आपको समझ लेना है, बाकी कॉन्सेप्ट बहुत आसान है। ये जो सबसे लास्ट वाली लाइन आप देख रहे हैं इसी के ऊपर उस CSS का असर होगा, ठीक है ना। तो कभी आपको ऐसा करना पड़ जाए तो आप कौन सा प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, text align last. चलिए यूज़ करके देखते हैं। यहाँ पर अभी इसे मैं हटा देता हूँ, अभी मैं रीलोड करता हूँ। अभी बिल्कुल डिफ़ॉल्ट में जैसा था वैसा हो गया, स्टार्टिंग में जैसा था वैसा आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर text align last, text align लास्ट, ये वाला प्रॉपर्टी यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पर मैंने राइट कर दिया। क्या कर दिया? राइट। अभी पहले देख लें आप, बाय डिफ़ॉल्ट ये कहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको? लेफ़्ट में दिखाई दे रहा है। मैं रीलोड करूँगा तो ये आप देख सकते हैं कहाँ चला गया, राइट में चला गया। तो किसके ऊपर इस CSS का असर हुआ? सबसे लास्ट वाली लाइन के ऊपर। ये बात आपको ध्यान रखना है, ज़्यादा इसमें समझने लायक और कुछ नहीं है, ठीक है, बहुत आसान है। अब इसी तरीके से मैं सेंटर करना चाहता हूँ तो सेंटर भी हो जाएगा। मैं यहाँ सेंटर लिखूँगा, आप रिलोड करें, यहाँ पर देखिए ये सेंटर में चला गया है। तो इस तरीके से आप text alignment सेट कर सकते हैं CSS की हेल्प से। अपने HTML डॉक्यूमेंट के ऊपर आप text alignment का कॉन्सेप्ट यूज़ कर सकते हैं और टेक्स्ट को अलाइन कर सकते हैं। तो गाइस आज के इस लेक्चर के इनसाइट हमने text Alignment को सीखा। आई होप कि आपको ये लेक्चर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।